नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। इस वक्त हम खड़े हैं राजधानी PATNA के ऐतिहासिक मंदिर महावीर मंदिर में और आज जो नया साल है 2021 का शुभारंभ है, उसका जश्न जो है पटनावासी बड़े धूम से मना रहे हैं। और यहाँ पर महावीर मंदिर में सुबह से जिस तरीके से लंबी लाइन है, उस कड़ी में अब तक जो है वो जो है रोकथाम अभी देखने को नहीं मिला है। सुबह से ही भक्त जो है PATNA के महावीर मंदिर में आकर नए साल में, नव वर्ष में भगवान हनुमान जी के, हनुमान जी के जो है दर्शन ले रहे हैं और उनका आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं। आपको मैं अपना वीडियो जर्नलिस्ट को कहूंगा जरा दिखाइए कैमरा इस तरफ। यहाँ प्रवेश द्वार से अगर आप देखें तो आपको यहाँ पर जो है भक्तों की कतार देखने को मिलेगी। लगातार जो भक्त हैं वो सुबह से, सुबह पाँच बजे से जिस तरीके से आज भगवान के मंदिर में आज वो आए, हनुमान जी के मंदिर में आकर उनका दर्शन ले प्राप्त कर रहे हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं। सुबह से यहाँ पर जो है पंक्तिबद्ध होकर और डिसिप्लिन के साथ, बड़े बेहद अनुशासन के साथ भक्त जो है वो पालन कर रहे हैं। और तमाम जो है कोविड जो गाइडलाइंस है कोरोना काल में देखते हुए, जो कोरोना वायरस से बचने के लिए भी मास्क का भी प्रयोग किया जा रहा है यहाँ पर। अगर बाकायदा मैं अगर कहूँ यहाँ पर तो मंदिर के अंदर सैनिटाइजर सैनिटाइजर की भी पूर्ण व्यवस्था है। मास्क के बिना मंदिर के अंदर आना पूरे तरीके से वर्जित है और यहाँ पर भक्त को अंदर नहीं आने दिया जाएगा। तो अगर आपको मंदिर में आना है और अगर आप देखिए, अगर एक एक भक्त को अगर आप देखें तो मैं अपने वीडियो जर्नलिस्ट को कहूंगा जरा दिखाइए उनको, हर किसी के चेहरे पर आपको मास्क देखने को मिलेगा, क्योंकि बिना मास्क के मंदिर में प्रवेश जो प्रवेश है वो वर्जित है। वहीं इस पर महावीर मंदिर न्यास समिति के अध्यक्ष आचार्य किशोर कुणाल का क्या कुछ कहना है, आप भी सुनिए।
आज सुबह पाँच बजे से लेकर के अभी पाँच बजे शाम तक एकदम बड़ी कतारें लगी हुई थी। ऐसी भीड़ मेरी जानकारी में एक बार हुई थी जब मंगल को नौ वर्ष पड़ा था। इसके दो कारण मुझे लगते हैं। पहला कारण तो यह दिखलाई पड़ता है कि रामनवमी में पिछले साल महावीर मंदिर को बंद रखा गया था, लॉकडाउन था, तो बहुत सारे ऐसे भक्त थे जो महावीर रामनवमी के दिन महावीर मंदिर नहीं आए थे। तो उन लोगों ने भी रामनवमी का अपना हिसाब जो है आज भगवान का दर्शन करके पूरा किया है। नहीं तो शुक्रवार को नौ वर्ष है, इतनी भीड़ पिछले साल भी नहीं थी, जबकि शनिवार को पिछले साल नौ वर्ष था। ऐसे मास्क अनिवार्य किया गया है, जिनके पास मास्क नहीं है उनको नहीं आने दिया गया है।
और लगातार मैं आपको बता दूं कि सुबह से यहाँ पर नए साल को लेकर जो है भक्त जन जो है हनुमान जी के जो भक्त हैं वो दर्शन करने के लिए हनुमान जी के आ रहे हैं और सुबह से यहाँ पर जो है भीड़ देखने को मिल रही है। और ये खुद में भी अगर हम कहें तो रामनवमी यहाँ का बहुत ही ज़्यादा जो है यहाँ पर PATNA के जो भक्त हैं, जो बिहार के कोने कोने से यहाँ पर जो है PATNA के महावीर मंदिर में यहाँ पर भक्त आते हैं और यहाँ पर नए साल में भी भक्तजन जो है हनुमान जी का दर्शन लेकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करके नए साल का आगाज कर रहे हैं। तो फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाजत, देखते रहिए NATION News. धन्यवाद।